पंचकुला स्टेट क्राइम ब्रांच ने बुद्वार को दीपक नाम के छोटे बच्चे को सोशल मीडिया की मदद से उसके माबाप से मिलवा दिया दरसल दीपक जिसकी उमर 12 साल है वह चंडीगर डड़ू माजरा का रहने वाला है वह 13 तारीक को घर से बार खेलते खेलते गुम हो गया था जो की 14 तारीक को पंचकुला मनसादेवी में पुलिस को मिला पुलिस ने इस बच्चे को सेक्टर 16 आशियाना होम भेज दिया था और इसके बद इस बच्चे की जानकरी CWC के चेर परसन बंदना गुपता ने स्टेट क्राइम ब्रांच को दी स्टेट क्राइम ब्रांच ने जब बच्चे की काउंसलिंग की तो बच्चा मंद बुधी था जो की नै बोल पाता था नै सुन सकता था स्टेट क्राइम ब्रांच ने इस बच्चे की वीडियो बना कर सोशल मीडिया पर शेयर कर दी शोशल मीडिया की मदल से कल स्टेट क्राइम ब्रांच को चंडिगर पुलिस का फोन आया वे सोशल मीडिया के माध्यम से बच्चे को उसके माबाप मिल गए A.C.W.C. के अदेश से बच्चे को उसके माबाप के हवाले सौप दिया गया पुल बोलने सकता है ना सुन सकता है वो जो है मनसा देवी पुलिस को मिला है चोदा तारीक और उन्होंने डीडियार और मेडिकल कराकर बच्चे को सीड़ रूसी के समिक पेस करकर इसको सीशुगरे में छोड़ा गया है तो आप पली जी इसको कॉंसलिं करे या इसको जो भी आपने अफिर्स लगाने है इस बच्चे का परिवार तलास करने में आप मदद करे तो हम तेज तारीक की मौहाँ पर पहुंचे बच्चे से जो हमने बात करनी चाही उसको आप कुछ नहीं पा रहा है तो ये बच्चा ना बोल सकता मिली चंडीगड पुलिश की तरफ से एक कॉंस्टेवले क्रिसन कुमार उन्होंने बताय कि भी जो इसकी माता जी है वो मेरे पास आई थी और ये बोल ली थी मेरा एक बेटा ऐसे गुम हो रहा है तेरह तारिक से ना बोल सकता ना सुन सकता है तो उसकी माता को फोटो दिखाय जाएगा बच्चा कहा करें बोल सर्भी ये हलो माजरा चंडीगड में रहने वाला है और वहीं अपने ममी के साथ रहता था ये सर जो है बच्चा खेलता निकल गया था और वहां से खेलता खेलता ये बच्चा मनसदे भी पहुँच गया है तो ये पहले भी एक-दो बार न सर बच्चे का नाम देपक है और इसकी जो उमर हो 12 साल है पापा का नाम सुरेश सर्वाए